Doctors after operation and students after exam both tell the same answer that we tried our best but can't say anything right now. I hope आपको ये बात नहीं कहनी पड़ेगी अगर आप हमारे द्वारा प्रोवाइड की गई सभी वीडियोस को देखते हैं तो। कई वीडियोस में बोला है कि अगर आप एग्ज़ाम में टॉपर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपनी सब्जेक्ट्स का syllabus पता होना चाहिए, then आपको पेपर पैटर्न पता होना चाहिए। और फ्रेंड्स ये बात ना हंड्रेड एंड टेन परसेंट सच है कि आपको जो पेपर पैटर्न होता है वो आपको पता होना चाहिए। फ्रेंड्स आप जितने भी वीडियोस को देखेंगे उन सभी वीडियोस में आपको ये बात ज़रूर बताई जाएगी कि अगर आप एग्ज़ाम में टॉपर बनना चाहते हैं ना तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर जो होते हैं उनको ज़रूर सॉल्व करना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स ये बात हंड्रेड टेन परसेंट सच है और ये होता ही है। तो फ्रेंड्स आई होप आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर को भी देखेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप रियल में ही एग्जाम में टॉपर बनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि फ्रेंड्स इस चैनल पर आपको बीए से रिलेटेड हर सेमेस्टर वाइज हर सब्जेक्ट के syllabus की वीडियो, मॉडल पेपर की वीडियो, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो, यानी एग्ज़ाम यानी जो एग्ज़ाम में टॉपर बनने के लिए आपको जो कंटेंट चाहिए वो सब इस चैनल पर प्रोवाइड किया जाता है। आई होप आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया होगा। तो फ्रेंड्स अगर आप इतनी वीडियोस को देख लें, देख लेते हैं, आप हमारे चैनल पर इन सभी वीडियोस को देख लेते हैं ना, तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं BA third year fifth semester politicalScience का syllabus. अगर आप फोर्थ सेमेस्टर में हैं या फिर आपने फोर्थ सेमेस्टर के एग्ज़ाम दे चुके हैं आप और आप जानना चाहते हैं कि आपको fifth semester में politicalScience में क्या-क्या पढ़ना है, तो ये वीडियो ना सिर्फ आपके लिए है। इस वीडियो में हम syllabus को काफ़ी अच्छे तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। तो friends let us start the video. Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स आज हम देखने वाले हैं BA third year fifth semester politicalScience का syllabus. BA third year semester fifth subject है आपकी politicalScience। फ्रेंड्स सब्जेक्ट को पढ़ने से पहले मैं आपको एक बात और बता दूं कि आपने हर सेमेस्टर में एक एग्ज़ाम दिया, आपने हर है कि आपको fifth semester आपका जब भी क्लियर होगा तब आपको, जब आपको, अ, तीन एग्ज़ाम देने पड़ेंगे। आपके fifth semester में तीन एग्ज़ाम हैं। तो फ्रेंड्स, अ, ये फर्स्ट एग्ज़ाम का, ये 1st paper का आपका syllabus है। Then हम आपके लिए लेके आएंगे सेकंड पेपर का syllabus, then लेके आएंगे हम आपके लिए थर्ड पेपर का syllabus. तो फ्रेंड्स अगर आप, अगर आप उन सभी पेपर्स का syllabus देखना चाहते हैं और, और उनसे आगे की भी वीडियोस को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप अपना कोर्स कोड देख लें। और वैसे तो फ्रेंड्स कोर्स कोड इतना इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट नहीं है जितना कि है आपका टाइटल इम्पोर्टेंट है। जितना आपका टाइटल इम्पोर्टेंट है ना, उसके आपके उसके आगे आपका कोर्स कोड कुछ भी नहीं है। अगर आपका जो टाइटल नेम है, जो पेपर का जो टाइटल नेम है, जो पेपर का नेम है, वो अगर आपका सेम है ना, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। तो ये कोर्स टाइटल है आपका comparative government and politics, UK, USA, Switzerland and China, यानी तुलनात्मक सरकार और राजनीति, यूके और यूएसए और स्विट्ज़रलैंड और चीन। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं English plus Hindi subject syllabus. English और हिंदी दोनों भाषाओं में सिलेबस मिलेगा आपको। यहाँ पे इंग्लिश मीडियम वाले भी देख सकते हैं इस वीडियो को और हिंदी मीडियम वाले भी देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे इंग्लिश में, देन हम देखेंगे हिंदी में। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा आउटकम्स देख लेते हैं। जो आपका जो कोर्स कंप्लीट हो जाएगा उसके परिणाम स्वरूप आपको क्या क्या बेनिफिट होगा, तो देख लेते हैं। पहले इंग्लिश में देखेंगे देन हिंदी में। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, this paper will help the student in furthering his understanding of the world around. यानी हम आपको हिंदी में लास्ट में बताएंगे, चलो। तो understanding of the world around, English medium वाले अभी अभी ध्यान दे दें। तो फिर आपको इसमें बताया गया है कि this would help him to appreciate other systems and make him critically analyse the pros and cons of the these systems. Comparison, comparison is widely used method of scientific knowledge. This would help the student to find out why a certain system is appropriate and suitable to a given society. तो फ्रेंड्स देखते हैं हम अब हिंदी में। पाठ्यक्रम के परिणाम, यह पेपर छात्र को आसपास की दुनिया के बारे में अपनी समझ को बढ़ाने में, आगे बढ़ाने में मदद करेगा। इससे उसे अन्य प्रणालियों की सराहना करने में मदद मिलेगी और वह इन प्रणालियों के पेशेवरों और विपक्षों का गंभीर रूप से विश्लेषण कर सकेगा। तुलना वैज्ञानिक ज्ञान की, यानी कि जो तुलना करना है, जो कंपेयर है, वह वैज्ञानिक, जो वैज्ञानिक ज्ञान की व्यापक रूप से उपयोग की जाने वाली विधि है। यानी जो वैज्ञानिक होते हैं वो ज़्यादा तुलना ही करते हैं। इससे छात्र को यह पता लगाने में मदद मिलेगी कि एक निश्चित प्रणाली किसी दिए गए समाज के लिए उपयुक्त क्यों है। यहाँ पर आपके लिए इसके नंबर बताए गए हैं कि मैक्सिमम मार्क्स हैं आपके हंड्रेड एंड आपके मिनिमम पासिंग मार्क्स हैं आपके थर्टी थ्री।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान दें कि आपका जो syllabus है has been divided into eight units. आपका जो syllabus है वह एट यूनिट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट यूनिट, सेकंड यूनिट, हम एक एक करके यूनिट्स वाइज आपका syllabus देखेंगे हिंदी और इंग्लिश में भी। तो पहले देखते हैं हम यूनिट आपको फर्स्ट में पढ़ना है कि nature, scope and utility of comparative study of politics, यानी कि आपको पढ़ना है तुलनात्मक अध्ययन, जो कंपेयर स्टडी होती है कंपेरेटिव, यानी तुलनात्मक अध्ययन की प्रकृति के बारे में पढ़ना है। Then आपको उसके क्षेत्र के बारे में पढ़ना है, फिर आपको उसकी उपयोगिता के बारे में जानना है और आपका राजनीति यानी राजनीति के संदर्भ में आपको तुलनात्मक राजनीति के बारे में पढ़ना है, उसकी प्रकृति या नेचर के बारे में पढ़ना है, स्कोप यानी क्षेत्र के बारे में पढ़ना है, नेसेसरी यानी उपयोगिता के बारे में पढ़ना है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा फर्स्ट यूनिट में आपको क्या-क्या पढ़ना है। फिर आती है आपकी यूनिट सेकंड। यूनिट सेकंड में आपको पढ़ना है capitalism and the idea of liberal democracy, यानी कि पूंजीवाद और उदार लोकतंत्र का विचार। जो पूंजीवाद है यानी कैपिटलिज्म है और जो उदारवाद लोकतंत्र है यानी उदार लोकतंत्र यानी आइडिया ऑफ लिबरल, अ, डेमोक्रेसी, ये आपको इसका विचार के बारे में भी पढ़ना है, पूंजीवाद और उदारवाद, उदार लोकतंत्र के विचार के बारे में। फिर आपको यूनिट थर्ड में पढ़ना है socialism and the working of socialist state, यानी कि समाजवाद और समाजवादी राज्य की कार्यप्रणाली। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक फोर्थ सेमेस्टर तक अच्छे से politicalScience की स्टडी की होगी तो आपको ये syllabus बिल्कुल भी टफ नहीं लग रहा होगा, क्योंकि इसमें जो आपको जा आपका जो syllabus है वो सभी मिलता जुलता टॉपिक्स हैं, यानी कि समाजवाद, समाजवादी लोकतंत्र, ये सभी आप पढ़ चुके हैं। जो कि फर्स्ट यूनिट है वो थोड़ी अलग है, यानी बस आपने, अ, आपको इसमें ये पढ़ना है, इसका टाइटल नेम है तुलनात्मक राजनीति। तो आपको राजनीति तो पढ़ ली, अब आपको तुलना करनी है, यानी भारत और यूके की राजनीति से, यानी भारत के संविधान और जो अदर स्टेट, जो अदर, अ, कंट्रीज़ हैं उसके, अ, संविधान से हमारे संविधान की तुलना करनी है। ये आपको तुलनात्मक राजनीति में पढ़ना है। तो फ्रेंड्स, आपको इसके बारे में कोई भी चिंता करने की नहीं ज़रूरत है, क्योंकि फ्रेंड्स हम आपके लिए syllabus के बाद, अ, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, मॉडल पेपर हैं, उन सभी की वीडियोस लेके आने वाले हैं। फोर्थ यूनिट के बारे में, फोर्थ यूनिट में आपको क्या-क्या पढ़ना है, अ, इसमें आपको पढ़ना है decolonisation and the role of state in the developing, यानी उपनिवेशवाद, डीकोलोनाइजेशन यानी उपनिवेशवाद से मुक्ति और विकासशील विश्व में राज्य की भूमिका, यानी उपनिवेशवाद से मुक्ति के बारे में पढ़ना है। फिर आपको विकासशील विश्व में, जो विकासशील विश्व है यानी ये जो दुनिया है उसमें राज्य की भूमिका के बारे में पढ़ना है।
फिर आपको फिफ्थ, फिफ्थ यूनिट में आपको पढ़ना है salient features of the British constitution and examination of the relationship between the executive and the legislature and the role of judiciary in UK. जैसे कि मैंने आपसे बताया था कि आपको जो तुलना है उन, उनकी जो कंट्रीज़ हैं उनके संविधान से हमारे संविधान की तुलना करनी है, तो यही आपको इसमें पढ़ना है कि ब्रिटिश संविधान की, ब्रिटिश संविधान की प्रमुख विशेषताओं के बारे में पढ़ना है और ब्रिटेन में जो कार्यपालिका है यानी ब्रिटेन के संविधान में जो कार्यपालिका विधायिका के जो बीच में संबंध है उसके बारे में पढ़ना है। फिर आपको पढ़ना है न्यायपालिका की भूमिका के बारे में। तो फ्रेंड्स आप ब्रिटिश के बारे में पढ़ेंगे तो आप पहले ही पढ़ चुके हैं इंडिया के बारे में, तक का आपका जो सिलेबस है वो आपको समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं यूनिट सिक्स के सिलेबस की ओर। यूनिट आप, यूनिट सिक्स में आपको पढ़ना है essential features of the constitution of USA, composition, powers and functions of the executive, executive, legislature and judiciary in USA, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान की आवश्यक विशेषताओं के बारे में पढ़ना है। देन आपको पढ़ना है कार्यपालिका की संरचना और जो शक्तियाँ एवं कार्य के बारे में पढ़ना है। फिर आपको पढ़ना है संयुक्त राज्य अमेरिका में विधायिका और न्यायपालिका के बारे में। फ्रेंड्स काफ़ी इंटरेस्टिंग सिलेबस है आपका, काफ़ी मज़ा आने वाला है आपको इसको कवर करने में। यूनिट सेवेंथ में आपको पढ़ना है Confucianism, Maoism, salient features of Chinese ten political system, communist party of China, one seventh country two system. आइए इसका हिंदी में देखते हैं, इंग्लिश में थोड़ा समझ में नहीं आ पाया, चलो हिंदी में देखते हैं कि इसमें आपको पढ़ना है कन्फ्यू, कन्फ्यूशीवाद, माओवाद, चीनी की मुख्य विशेषताएं, यानी, चीन, चीनी की मुख्य विशेषताओं के बारे में पढ़ना है। फिर आपको जो टेन राजनीतिक व्यवस्था है उसके बारे में पढ़ना है। फिर आपको चीन की कम्युनिस्ट पार्टी, एक सातवीं देश दो प्रणाली, यानी कि आपको जो चीन का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उस सभी के बारे में आपको पढ़ना है, चीन की राजनीति के बारे में, यही सब आपको सेवेंथ यूनिट में पढ़ना है। फिर आपको पढ़ना है यूनिट, आपको पढ़ना है यूनिट एट्थ में plural executive, direct democracy, referendum, initiative, the administration, sorry administrative system of Switzerland, यानी कि बहुवचनकारी, बहुवचन एट्थ में आपको स्विट्जरलैंड के बारे में पढ़ना है। यूनिट सेवन्थ में आपको जो चीन का जो राजनीति है उसके बारे में पढ़ना है। आई होप आपको भी काफ़ी मज़ेदार ये सिलेबस लगा होगा। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये सिलेबस समझ में आ गया होगा। आ, तो अगर आप यहाँ तक भी देख रहे हैं हमारी वीडियोस को, इट मीन्स आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लग रही है। तो यहाँ तक देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें अपने दोस्त के पास जिसके पास fifth semester में politicalScience है। तो friends thanks for watching my video, love you all. तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, take care, bye bye, thanks for watching my video.